जय हिंद साथियों, आज जीके का सेकेंड क्लास है। चलो आज हम हिस्ट्री का द दिल्ली सुल्तानेट के बारे में डिस्कशन करेंगे। The period between 1206 and 1526 Anno Domini in Indian history is known as Delhi Sultanate. कौन सी बीच में दिल्ली सुल्तान शासन किया था? मतलब 1206 से लेकर 1526 एडी मतलब है आना डोमेन, मतलब ख्रिस्टाब्द, मतलब after the birth of Jisu Christ, इसको हम आनो डोमेन बोलते हैं। So during this period 32 kings and 5 dynasty ruled in Delhi. 1506 से लेकर पंद्रह सौ, बारह सौ, सॉरी, बारह सौ छः से लेकर 1526 की अंदर कितना किंग आया था ना? 32 किंग आया था। कितना डायनेस्टी? 5 डायनेस्टी। पहला डायनेस्टी क्या था ना? स्लेव डायनेस्टी। उसको कौन ने फाउंडर किया था? उनका फाउंडर कौन था? उनका फाउंडर था कुतुबुद्दीन ऐबक। एंड कौन सा वर्ष ना? 1206 में। उसके बाद खिलजी डायनेस्टी का फाउंडर है जलालुद्दीन खिलजी। कौन सा वर्ष में ना? 1290 में। उसके बाद आया तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी को कौन से खोज किया था ना? गयासुद्दीन तुगलक ने। कौन सा ईयर में ना? 1320 की ईयर में। उसके बाद आया शायद डायनेस्टी। शायद डायनेस्टी का खोज किया था खिज़र खां 1414 में। उसके बाद आया लोधी डायनेस्टी। लोधी डायनेस्टी का खोज किया था बहलोल लोधी 1451 में। जो लोधी डायनेस्टी का जो थे राजा इब्राहिम लोधी, जिनको बाबर ने युद्ध में परास्त किया। कहाँ पर ना? पानीपत में युद्ध में परास्त किया। और 1526 किस वर्ष ना? 1526 में पानीपत की प्लेस में वो जो इब्राहिम लोधी को बाबर ने परास्त किया। उसके बाद मुगल डायनेस्टी का फाउंडर बना कौन ना? बाबर ने बना पहला founder of the Mughal dynasty. उसके बाद हुमायूं एंड उसके बाद अकबर, जहांगीर, शाहजहां एंड औरंगजेब, ऐसे शासक ने जो दिल्ली की सुल्तान बना मुगल डायनेस्टी का। बाबर का कार्यकाल थे 1526 से 1530, मात्र 4 वर्ष उन्होंने दिल्ली को शासन किया था।
उसके बाद आया हुमायूं ने 1530 से 1540। उसके बाद आया अकबर ने 1556 से 1605। उसके बाद आया जहांगीर जो कि 1605 से लेकर 1627 के अंदर शासन किया। उसके बाद आया शाहजहां। शाहजहां जिसने बहुत सारा मॉन्यूमेंट बनाया है हमारे इंडिया में, जो कि ताजमहल शाहजहां ने बनाया है, रेड फोर्ट मतलब लाल किला शाहजहां ने बनाया है। उसके बाद औरंगजेब आलमगीर आया, उनका कार्यकाल थे सोलह सौ अट्ठावन से लेकर 1707 के बीच में। सो आज के लिए इतना है। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।